jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। 10 अप्रैल से 18 प्लस वालों को लगेगी कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज। कोरोना के नए वेरिएंट के खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार ने वैक्सीनेशन को लेकर शुक्रवार को बड़ा फैसला लिया है। सरकार की ओर से कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराक लगाने के बाद अब बूस्टर डोज को लेकर ऐलान किया गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि 10 अप्रैल से 18 साल से अधिक उम्र के सभी वयस्क प्राइवेट वैक्सीनेशन सेंटरों पर कोरोना वैक्सीन का बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। सरकार की तरफ से जानकारी दी गई है कि रविवार यानी 10 अप्रैल से देश के हर वयस्क नागरिक को कोरोना वैक्सीन की बूस्टर लगवा सकेंगे। जिन लोगों की आयु 18 साल से अधिक है और दूसरी खुराक लिए हुए 9 महीना से ज़्यादा का वक्त बीत गया है, वे प्रीकोस्ट डोज ले सकते हैं। यह सुविधा निजी वैक्सीनेशन सेंटर पर उपलब्ध होगी। लालू यादव को जमानत के लिए करना होगा इंतजार। चारा घोटाले में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री व राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जमानत याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में शुक्रवार को सुनवाई हुई। जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में सुनवाई के दौरान सीबीआई ने समय की मांग की। सीबीआई के आग्रह को स्वीकार करते हुए अदालत ने समय प्रदान किया। अब 22 अप्रैल को इस मामले में सुनवाई होगी। बता दें, सीबीआई इस मामले में पूरक शपथ पत्र दायर करेगी। आपको बता दें कि डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद ने जमानत के लिए हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इससे पहले चार मामलों में सजा होने के बाद उन्हें हाईकोर्ट से जमानत मिल चुकी है। Jharkhand के प्लस टू शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन, पचहत्तर प्रतिशत पर सीधी नियुक्ति। Jharkhand में प्लस टू शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया जल्द होगी। शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन की प्रक्रिया पूरी हो गई है। वर्ष 2012 की नियमावली में कई बदलाव किए गए। राज्य में अब तक प्लस टू विद्यालय शिक्षक नियुक्ति में 50 प्रतिशत पद हाई स्कूल शिक्षकों के लिए आरक्षित थे। संशोधित नियमावली में इसे घटाकर 25 फीसदी कर दिया गया है। अब पचहत्तर फीसदी सीट पर सीधी नियुक्ति होगी। अब तक के प्रावधान के अनुरूप आरक्षित सीट पर अगर शिक्षक सफल नहीं होते थे तो सीट रिक्त रह जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। आरक्षित सीट अगर रिक्त रही तो उसे सीधी नियुक्ति से भर दिया जाएगा। Jharkhand पंचायत चुनाव में नौ हज़ार सतहत्तर पदों पर ओबीसी आरक्षण खत्म। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आलोक में राज्य में होने वाले पंचायत चुनाव 2022 में ओबीसी के लिए आरक्षित विभिन्न स्तर के नौ हज़ार सतहत्तर पदों को समाप्त कर दिया गया है। इससे पंचायत चुनाव में अनारक्षित सीटों की संख्या बढ़कर चौंतीस हज़ार आठ सौ दो हो गई। ओबीसी आरक्षण के साथ अनारक्षित सीटों की संख्या पच्चीस हज़ार सात सौ पच्चीस थी। बता दें, राहुल रमेश वाघ बनाम महाराष्ट्र सरकार के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देने के लिए ट्रिपल टेस्ट फार्मूला पूरे देश में लागू करने का आदेश दिया था।
साथ ही यह भी कहा था कि ट्रिपल टेस्ट के बगैर पंचायत चुनाव कराने की स्थिति में ओबीसी के लिए आरक्षित सीटों को अनारक्षित मानना होगा। जिला परिषद में आरक्षित पदों की संख्या दो सौ चौरानवे है। Jharkhand में कम होगी महंगाई। महंगाई को देखते हुए राज्य सरकार ने खाद्य तेल की कीमत नियंत्रित करने के लिए खुदरा व थोक विक्रेताओं के लिए स्टॉक लिमिट तय कर दिया है। जिन विक्रेताओं के पास स्टॉक लिमिट से अधिक मात्रा होगी, उन्हें तीस दिनों में स्टॉक निर्धारित सीमा के अंदर लाना होगा। ऐसा नहीं करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। भारत सरकार के उपभोक्ता मामले मंत्रालय द्वारा जारी आदेश के आलोक में राज्य सरकार ने यह आदेश जारी किया है। खाद्य तेल का आयात यूक्रेन व रूस से होता है, अभी इसमें दिक्कत आ रही है। खाद्य तेल के मूल्य को नियंत्रित करने को लेकर केंद्र की ओर से कदम उठाया गया है। बंधु तिर्की की विधायिका होगी खत्म। मांडर विधानसभा से झाविमो के टिकट पर चुनाव जीतने वाले सजा याफ्ता विधायक बंधु तिर्की की सदस्यता खत्म करने के लिए स्पीकर रविंद्रनाथ महतो की मंजूरी मिल गई है। विधानसभा द्वारा इसकी अधिसूचना एक दो दिन में जारी कर दी जाएगी। इसके बाद श्री तिर्की की विधायिका खत्म करने से संबंधित सूचना चुनाव आयोग को भेज दिया जाएगा। फिर चुनाव आयोग मांडर में उपचुनाव कराने की प्रक्रिया शुरू करेगा। बता दें, छह माह में उपचुनाव कराने की बाध्यता होती है। गढ़वा जिला में पीएम कुसुम योजना में गड़बड़ी। Jharkhand के गढ़वा जिले गढ़वा प्रखंड में पीएम कुसुम योजना के लाभुक चयन में भारी गड़बड़ी की गई है। पहले आओ पहले पाओ की तर्ज पर इस योजना के लाभुकों का चयन किया जाना था, लेकिन प्रखंड स्तर पर गड़बड़ी करते हुए इस योजना के लिए जिन किसानों ने पहले आवेदन जमा किया, उन्हें प्रखंड विकास पदाधिकारी द्वारा अपने प्रभाव का इस्तेमाल करते हुए प्रतीक्षा सूची में डाल दिया गया, जबकि जिन लोगों ने समय बीतने के बाद आवेदन जमा किया उनका चयन कर लिया गया। बता दें, प्रखंड विकास पदाधिकारी की ओर से की गई इस गड़बड़ी को लेकर किसानों में आक्रोश है। साहेबगंज में नाव से घास लाने जा रही चार महिला गंगा में डूबी। साहेबगंज जिले में गंगा नदी के रास्ते छोटा डोंगी से घास लाने जा रही नाव पर सवार चार महिलाएं डूब गई। इनमें दो महिलाएं तैरकर बाहर निकल गई, जबकि दो महिला व आठ साल की बच्ची गंगा में डूब गई है। इनकी तलाश की जा रही है। ग्रामीणों द्वारा तलाश की जा रही थी, तभी पुलिस को भी इसकी सूचना दी गई। इसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और शव की तलाश में जुटी हुई है। आदिवासी भाषा में ही पढ़ेंगे Jharkhand के आदिवासी बच्चे। Jharkhand प्रदेश में आदिवासी बच्चों का बुनियादी शिक्षा आदिवासी भाषा में ही अगले शैक्षणिक सत्र से सभी सरकारी विद्यालयों में अध्ययन अध्यापक कराने की सरकारी योजना है। Jharkhand राज्य के लिए यह एक बड़ी चुनौती है, इसे धरातल पर उतारना आसान नहीं होगा।
बता दें, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत अगले शैक्षणिक सत्र यानी अप्रैल 2022 से Jharkhand के सभी सरकारी विद्यालयों में बच्चों को उनकी घर की भाषा में गतिविधि के माध्यम से खेल खेल में शिक्षा प्रदान की जाएगी। Jharkhand में बोली जाने वाली जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा यानी आदिवासी व गैर आदिवासी भाषा में क्षेत्रवार बच्चों को उनकी भाषा में पढ़ाई जाएगी ताकि Jharkhand के बच्चों का शैक्षणिक आधार मजबूत हो। खूंटी विवाद मामले का आज शाम तक नहीं हुआ समाधान तो बीजेपी कार्यकर्ता करेंगे धरना प्रदर्शन। Jharkhand की राजधानी Ranchi के खूंटी में दो पक्षों में हुए विवाद को विधायक सह भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष नीलकंठ सिंह मुंडा ने प्रशासन की नाकामी बताया है। घटना के विरोध में भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ विधायक ने काला बिला लगाया। भाजपा के खूंटी जिला कार्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने कहा कि हालात को देखते हुए उन्होंने जिला के उपायुक्त से बात कर शाम तक मामले का समाधान करने की मांग की। उन्होंने कहा कि शुक्रवार शाम तक अगर मामला शांत नहीं होता तो खूंटी में त्यौहार नहीं मनता है तो वे शनिवार की सुबह भाजपा कार्यकर्ता व समर्थकों के साथ जिला मुख्यालय में धरना पर बैठेंगे। हाई कोर्ट ने डोभा निर्माण के लिए खर्च हुए 336 करोड़ का मांगा ब्यौरा। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन की अदालत में डोभा घोटाला मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने पूरे Jharkhand में डोभा निर्माण के लिए 336 करोड़ रुपए खर्च का ब्यौरा मांगा है। इस दौरान एसीबी के डीजी कोर्ट में उपस्थित हुए थे। उनकी ओर से कहा गया कि इस मामले में एसीबी कोई जांच नहीं कर रही है। इस पर अदालत ने विभागीय सचिव से शपथ पत्र मांगा है और पूछा है कि 336 करोड़ की राशि से पैसे कितने खर्च हुए हैं और कितने डोभा का जीर्णोद्धार किया गया। अदालत ने इसकी सही एवं सटीक जानकारी मांगी है। अदालत ने कहा है कि यदि कोर्ट में दाखिल किया गया शपथ पत्र गलत पाया गया तो कोर्ट इस मामले में सख्त आदेश पारित करेगी। ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों को क्लैट और एनडीए की निःशुल्क तैयारी कराएगी Jharkhand सरकार। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे भी राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा, olympiad, common law admission test तथा एनडीए की तैयारी कर सकेंगे। Jharkhand सरकार ने आकांक्षा कार्यक्रम को विस्तार देते हुए सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले होनहार बच्चों की इन प्रतियोगिता परीक्षाओं की भी निःशुल्क तैयारी कराने का निर्णय लिया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने गुरुवार को इस संबंध में संकल्प जारी कर दिया। अभी तक इस कार्यक्रम के तहत मेडिकल एवं इंजीनियरिंग की ही तैयारी की जाती थी। अब इन परीक्षाओं को भी इसमें शामिल करने से प्रतिवर्ष इस कार्यक्रम पर तीन पॉइंट सात पाँच करोड़ रुपए खर्च होंगे। हेमंत सोरेन के खिलाफ पारिवारिक बगावत। Jharkhand में दिसोम गुरु के नाम से चर्चित शिबू सोरेन के घर की कलह का अंत क्या होगा, इस बाबत कोई भी भविष्यवाणी करना बेशक अभी थोड़ी जल्दबाजी हो सकती है, लेकिन एक बात तो दावे से कही जा सकती है कि देर सवेर इस परिवार में बिखराव होना तय है।
शिबू सोरेन के बड़े बेटे दुर्गा सोरेन की पत्नी विधायक सीता सोरेन और उनकी दो बेटियों जयश्री व राजश्री ने जिस तरह से अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला है, वह किसी न किसी अंजाम तक जरूर पहुंचेगा। इस पूरे प्रक्रम में फिलहाल अभी तक दिसोम गुरु से लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन तक ने चुप्पी साध रखी है। लोहरदगा में दो लाख की अवैध लकड़ी से लदा बिहार का पिकअप जब्त। लोहरदगा जिला अंतर्गत सेन्हा थाना क्षेत्र के सेन्हा मुर्की शाही घाट पथ पर बांकी नदी के पास से गुप्त सूचना पर कार्रवाई करते हुए वन विभाग की टीम ने अवैध लकड़ी लदा पिकअप वाहन जब्त किया। बता दें, डीएफओ अरविंद कुमार को गुप्त सूचना मिली कि पेशरार और सेन्हा थाना क्षेत्र के जंगल से हरे पेड़ काटकर उसे चौपहल का रूप देकर बिहार प्रदेश से निबंधित पिकअप वाहन से अवैध लकड़ी की तस्करी की जा रही है। इस सूचना पर डीएफओ ने वन विभाग की टीम गठित कर सूचना का सत्यापन करते हुए छापेमारी कर कार्रवाई का निर्देश दिया। धन्यवाद।